कर दोस्तों सवगत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर मद्द प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल के एक्जाम चल ले हैं और उसमें जो रिजिनिंग के कोश्चन्स आ रहे हैं बैसे ही पैटन पर आपको कोश्चन करवाऊंगा जो कि आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टें के लिए विकल्पों में से उस सही विकल्प को चुनिंए जो अनुक्रम को फूरा करे तो पहला कोश्चन है यहां पर देखे कोश्चन मार्क लगा हुआ है यहां पर क्या आएगा तो देखे सबसे पहले 179 जो होता है यह 13 का स्कॉर होता है 144 होता है 12 का स्कॉर होता है 121 जो होता है 11 का स्कॉर होता है उसके बाद 100 होता है 10 का स्कॉर देखे 13 के बाद 12 12 के बाद 11 और 11 के बाद 10 और 10 के बाद क्या आता है 9 9 का स्कॉर करेंगे तो आपका अंसर क्या आजाएगा 81 और यहां पर बताना कि कौन से अलफाबेट आएंगे तो सबसे पर सभी के पहले-पहले अलफाबेट उठा लेते हैं F से हम लोग G बनाते हैं अब ह से बनाते हैं I, इसका होता है नू, आट से नू बनने में पितना जुड़ा एक सभी में एक एक जुड़ा तो आगए भी एक जुड़ेगा, 9 में 1 जोड़ेंगे तो आपका आजाएगा 10 10 किसका होता है J का तो पहला अलपापेट आपका मिल गया J अब सभी के बीच वाले उठाते हैं L से बनाते है M L का होता है 12 M का होता है 13 कितना जोड़ा एक जोड़ा अब M से N बनाते हैं N का होता है 14 मतलब 13 से 14 बनाएं तो कितना जोड़ा एक जोड़ा N से O बनाते हैं O का होता है 15 है 14 से 15 बनाएं तो एक जोड़ा तो आगे भी एक जोड़ेगा तो 15 में एक जोड़ेंगे 16 16 किसका होता है P का तो 2 अलफावेट आपके कौन से मिल गए J और P Option A में देखिए J बाई है तो यह नहीं होगा B E भी नहीं होगा C भी नहीं होगा लेकिन Option D में स्टार्टिंग के 2 अलफावेट JP मिल ला है तो आपका अंसर क्या हो जाएगा Option D अगला कोश्चन है देखिए यहाँ पर 2 कोश्चन मार्क लगे हुए है यहाँ पर क्या क्या आएंगे तो देखिए सबसे पहले हम लोग A अलफावेट छोड़के A से डारेक्ट हम लोग C बनाते है A का होता है 1 C का होता है 3 तो कितना जुड़ा 2 फिर से एक अलफावेट छोड़कर E बनाते है E का होता है 5 मतलब इसमें भी देखिए 3 से 5 बनने में 2 जुड़ा फिर एक छोड़के G बनाते है G का होता है 7 5 से 7 बनने में कितना जुड़ा 2 तो आगे भी एक छोड़ेंगे तो 7 में 2 जुड़ेंगे तो आपका 9 आजाएगा 9 किसका होता है A का तो आपका लास्ट वल अलफाबेट मिल गए आई अब हम लोग ऊपर के देखते हैं जो छूटे हैं P से हम लोग क्या बनाते हैं Q P का होता है 16 Q का होता है 17 कितना जुड़ा है 1 जुड़ा Q से R बनाते है R का होता है 18 अंदो फिरा against अगला कोश्टिन है guys का यहाँ पर कौश्चन मार्क लगां होओ ाइकते हैं पच्यानवे से 90 2 का हुआ decodge जिटना है लुकल Bowl 1 तो आपका कितना है 190 और 190 बनाने के लिए इसमें क्या हुआ एक जोड दिया अब देखे 47 से पीछे से हम लोग कर रहा है 47 से 95 बनाना है तो 47 में 2 का मल्टिप्लाई तो आपका 94 फिर एक जोड़ेंगे क्योंकि पीछे भी एक जोड़ा था अब 23 से 47 बनाते हैं तो 23 में भी 2 का मल्टिप्लाई 46 और एक जोड़ दिया मतलब सभी में पाहले 2 का मल्टिप्लाई हो रहा है उसके बाद एक जोड़ा जा रहा है तो स्टार्टिंग में भी यही कर लेते हैं 5 में 2 का मल्टिप्लाई करेंगे तो 10 और 10 में एक जोड़ देंगे तो आपको 11 आजाएगा तो option D is right answer अगला है प्रसंद संख्या 68-73 के लिए निर्देश है दिये के विकल्पों में से सम्बंदित सब्द अच्छा रत्वा संख्या को चुणना है तो 10 और 10 और 10 और 11 यहां पर question mark लगा हुआ है यहां पर क्या आएगा देखिए जिस प्रकार घोड़ा किस पर खड़ा होता है खुर पर खड़ा होता है घोड़े में खुर होता है उसी प्रकार आपका option is right answer मनुस जो है वो पैर पर खड़ा होता है ओके अगला है रात्री का सम्द्ने प्राता काल था तो question mark का सम्द्ण निकलना है देखिए जिस प्रकार रात्री के बाद क्या आता है प्राता काल आता है शुबह होती है उसी प्रकार आपका क्या हो जाएगा साइकाल is right answer साइकाल के बाद क्या आती है रात्तरी तरभा question है यहाँ पर question mark लगा हुआ है तो एक-एक को चेक करते हैं पहले Q, T, U को चेक करते है Q का alphabet code होता है 17 T का कितना होता है 20 U का कितना होता है 21 और देखे 17 से 20 बनने में कितना जुड़ा तीन जुड़ा फिर 20 से 21 बनने में कितना जुड़ा एक जुड़ा अब I LM को देखते है I का होता है 9 L का होता है 12 M का होता है 13 तो 9 से 12 बनने में कितना जुड़ा 3 जुड़ा और 12 से 13 बनने में एक जुड़ा तो देखे 2 में आपका क्या हुआ तीन और एक, अब B, E आपको देख लेते हैं B का होता है 2, E का होता है 5, F का होता है 6 तो 2 से 5 बनने में 3 जुड़ा और 5 से 6 बनने में 1 जुड़ा मतलब सभी में 3 और एक जुड़ा है तो आगे भी आपको ऐसा option जुड़ना है जिसमें 3 और एक जुड़ा है तो वो option अपका क्या होगा W, Z, A option C is right answer तो W का होता है 23 और Z का होता है 26 A का होता है पहले 3 जुड़ा उसके बाद देखिए 1 जुड़ा मांकी क्या option अगर check करोगो इसको ही देख लो C का होता है 3 F का होता है 6, H का होता है 8 पहले तो 3 जुड़ा लेकिन बाद में आपका 2 जुड़ गया, तो इसी प्रकार से आपका answer क्या हो जाएगा, option C is right answer Guys आपका अगला question है यहाँ पर question mark लगा हुआ है तो देखिए, L का विपरित alphabet code क्या होता है, O होता है P का विपरित alphabet code होता है K अब I का विपरित alphabet code होता है R तो आगे हमें कैसे निकालना है, तो देखिए L O में जो last बाला alphabet है O, O से हम लोग पहले P बना लेते हैं, O का होता है 15 है और P का होता है 16, तो इसमें कितना जुड़ा, एक जुड़ा, तो यही तरीका इसमें लगा लेते है, R के आगे लगा हुआ है, यहाँ पर कैसे बनाना है तो देखिए जिस परकार 64 का संबन्द 144 से, उसी परकार 256 का निकालना है, तो 64 में क्या लगा देते हैं, क्यूब लगा देते हैं तो क्यूब लगाएंगे 64 को बाहर निकालेंगे, तो आपका कितना निकलेगा 4 निकलता, तो लेकिन 134 बन नहीं पाएगा, तो हम लोग क्या करते हैं इस पर direct under root लगा देते हैं तो 64 को under root से बाहर निकालेंगे तो आपका आजाएगा 8 और इसी 8 में क्या करेंगे हम लोग 4 को जोड़ देंगे 4 जोड़ देंगे तो और क्या आजाएगा 12 और 12 का स्कॉयर करेंगे, तो हमें क्या मिल जाता है 144, यही तरीका इसमें लगाते है 256 में under root लगा है तो 16, और 16 में क्या करेंगे 4 जोड़ेंगे, क्यूंकि उपर भी 4 जोड़ा था और आगया 20, 20 का स्कॉयर करेंगे, तो आपका आजाएगा 400 अगला कोशन है, यहाँ पर कोशन मार्क लगा हुआ है यहाँ पर क्या आएगा तो कैसे करेंगे, देखिए 8 से हम लोग क्या बनाते है 8 के लिए देख लेते है तो 3 का अगर हम लोग क्यूब करते है तो हमें क्या मिलता है, 27 मिलता है और इसी जगा अगर हम लोग क्या करें 3 का स्कॉयर कर दें तो हमें 9 मिल जाता है और इसमें गटा थें, तो हमें क्या मिल जाता है, 8 यह तरीका 28 के लिए अपलाई करके देखते है उसके बाद क्या क्या रहेंगे तीन का cube कर देंगे पहले square किया फिर तीन का cube कर देंगे तो 27 आ गया और 27 में एक जोड़ दिया तो आपको गया मिल गया 28 पहले देखे square हुआ उसके बाद cube हुआ पहले गटा फिर जुड़ा इसी प्रकार 15 के लिए कर लेते हैं तो 15 में के लिए क्या करेंगे पहले 4 का square करेंगे 15 के नजदीक अगर पहुँचना है तो 16 में से एक गटा देंगे क्योंकि उपर भी आपका square में गटा था तो आपका आगया 15 है अब क्या करेंगे 4 का cube करेंगे तो 64 और 64 में एक जोड़ देंगे जाते हैं इसमें जो तीन विकल्प होते हैं वो किसी ना किसी तरह से समान होते हैं एक जो विकल्प होता है वो अन्य तीनों से क्या होता है भिन्न होता है विसम होता है असंगत होता है यह सब ही नाम होते है तो 74 में आपका भिन्न काउन सा हो जाएगा कागज कैसे देखिए पेंस से कागज पर लिखा जाता है मारकर से भी लिखा जाता है पेंसल से भी लिखा जाता है लेकिन कागज से कागज नहीं लिखा जाता है अब 75 में आपको विशन बताना है विशन तो एक-एक ओप्सन को चेक करते हैं देखे एक अलफाबेट कोड होता है एक, बी का होता है दो, डी का होता है चार और जी का होता है सेबन, पहले आपका एक जुड़ा, उसके बार दो जुड़ा, उसके बार तीन जुड़ा, मतलब एक, दो, तीन ये सीरिस चल लए है, फिर देखे वी चेक करते हैं, सी का होता है नो पहले आपका एक जुड़ा ओल ना फिर आपका दो जुड़ा फिर आपका तीन जुदो विसम हो जाएगा तो यह आपका अनसर हो जोएगा इसको भी चेक कर लेते हैं G का होता है 7, H का होता है 8, J का होता है 10, K का होता है 11, पहले में एक जुड़ा ये तो सेम रहा, फिर दो जुड़ा ये भी सेम रहा, लेकिन 10 से 11 बनने में एक ही जुड़ा जुड़ना चाहिए था 3, तो विसम कौन सा हो जाएगा, अगला कुश्यन है वाजे संक्या हैं और ऑप्संसी जड़ा है तो गाइस आपके इस वीडियो में इतना ही थैंक यू